दोस्तों जल्दी से कर दीजिए वीडियो को लाइक और ये जो लाल वाला बटन है इसको दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में ये बेल आइकन दबा के ऑल पे क्लिक ज़रूर कर दीजिए और यहाँ पे नीचे आके कमेंट बॉक्स में अपने गांव, शहर या राज्य का नाम कमेंट ज़रूर करें।
नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में जानेंगे देश के सभी राज्यों का अगले आने वाले 24 से 48 घंटों का मौसम काल कैसा रहने वाला है। तो दोस्तों, अगर आप भी उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, गुजरात, महाराष्ट्र, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, असम, आंध्र प्रदेश, गोवा, पश्चिम बंगाल, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, छत्तीसगढ़, सिक्किम, मेघालय और उड़ीसा, इन राज्यों में से कहीं पर भी रहते हैं तो हमें कमेंट करके जरूर से बताइएगा और साथ ही इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर से कीजिएगा। तो दोस्तों, अगले आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान उड़ीसा, पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्सों, पूर्वोत्तर भारत में हल्की से मध्यम बारिश के साथ ही कुछ स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है, जबकि सिक्किम, बिहार के कुछ हिस्सों, पूर्वी उत्तर प्रदेश, झारखंड और छत्तीसगढ़ के अलग अलग हिस्सों और तटीय आंध्र प्रदेश सहित केरल, तटीय कर्नाटक के कुछ हिस्सों और तमिलनाडु के भी कुछ भागों में एक या दो स्थानों पर तेज बारिश के साथ ही हल्की से लेकर मध्यम बारिश हो सकती है, जबकि पूरी मध्य प्रदेश, दक्षिण पूर्व राजस्थान, दक्षिण पश्चिमी मध्य प्रदेश, कोंकण और गोवा सहित गुजरात क्षेत्र के कुछ हिस्सों में भी हल्की से लेकर मध्यम बारिश हो सकती है। वहीं पश्चिमी हिमालय, तेलंगाना और आंतरिक कर्नाटक में भी छिटपुट हल्की बारिश होने की पूरी पूरी संभावनाएं जताई गई है। वहीं दोस्तों, आज मानसून की गतिविधियों में कुछ कमी आने की संभावनाएं जताई गई है। आज का मौसम कुछ क्षेत्रों में सुहावना झमाझम बारिश वाला भी होगा, तो कहीं पर उमस और गर्मी भी बढ़ जाएगी। आपके शहर में आज बारिश होगी या पारा चढ़ेगा, ये जानने के लिए जो है आप हमें कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वहीं दोस्तों, mosam ki jankari देने वाले मौसम विभाग ने बताया है कि आज पूर्वोत्तर भारत, उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, बिहार और गुजरात क्षेत्र के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। वहीं कई इलाकों में भारी बारिश को लेकर हाई अलर्ट भी जारी किया गया है, जबकि लक्षद्वीप, केरल, तटीय कर्नाटक, कोंकण और गोवा सहित ओडिशा, छत्तीसगढ़, पूर्वी एमपी, अंडमान व निकोबार द्वीप समूह के साथ ही दक्षिण पूर्व राजस्थान में भी हल्की से मध्यम बारिश के आसार जताए गए हैं। वही दोस्तों, बात कर ले राजस्थान के मौसम की, तो दोस्तों राजस्थान में हल्की से मध्यम बरसात तो कहीं तेज हवाओं व धूल भरी आंधी का दौर आज भी जारी रहने वाला है। मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर के अनुसार प्रदेश के तकरीबन 19 जिलों में आज 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाओं के साथ ही बरसात होने की संभावना है, जो इन जिलों में कहीं कहीं अचानक से हो सकती है। वहीं मौसम विभाग के मुताबिक कल से प्रदेश में इन गतिविधियों में कमी भी आ सकती है। हालांकि आंशिक बादल छाए रहने के साथ ही कहीं कहीं पर वर्षा भी होती रहेगी। वहीं मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार आज पूरी राजस्थान के जयपुर, अजमेर, टोंक, सीकर, झुंझुनू, अलवर, दौसा, उदयपुर, राजसमंद, सिरोही, भीलवाड़ा व चित्तौड़गढ़ जिलों में कहीं कहीं पर वज्रपात के साथ ही अचानक से 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चल सकती है, जबकि पश्चिमी राजस्थान के बीकानेर, चूरू, हनुमानगढ़ हनुमानगढ़, जोधपुर व नागौर जिलों में कहीं कहीं पर मेघ गर्जन व वज्रपात के साथ ही 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे के रफ्तार से धूल भरी आंधी भी चल सकती है। इसके अलावा आज पूरे राजस्थान के अजमेर, भीलवाड़ा, कोटा, बारा, बूंदी, झालावाड़, चित्तौड़गढ़, टोंक व सवाई माधोपुर जिलों में कहीं कहीं पर मेघ गर्जना के साथ ही वज्रपात के साथ ही जो है 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवा चल सकती है। वहीं पश्चिमी राजस्थान के जोधपुर, बाड़मेर, जालोर व पाली जिलों में भी मौसम ऐसा ही रहने का अनुमान लगाया गया है। वहीं दोस्तों फटाफट से बात कर लें कि उत्तर प्रदेश का मौसम जो है कैसा रहने वाला अगले आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटों के दौरान। तो दोस्तों मौसम विभाग ने अगले दो से तीन दिनों में पहाड़ों से लेकर मैदानी क्षेत्रों तक में भारी बारिश से लेकर अति भारी बारिश की संभावना जताई है। उत्तर प्रदेश में लगातार हो रही बारिश से राज्यों के निचले इलाकों में जो है बाढ़ जैसे हालात भी बन गए हैं। वहीं नेपाल, उत्तराखंड में भी भारी बारिश हो रही है, जिस वजह से नदियाँ उफान पर बनी हुई है और यूपी में जो है पहाड़ों से लगे इलाकों में बाढ़ की स्थिति में भी बन रही है। अगर दोस्तों आप भी यूपी में रहते हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा कि अभी वहाँ पर क्या हो रहा है, भारी बारिश हो रही है, हल्की हो रही है या मध्यम हो रही है। वहीं दोस्तों मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में कहा है कि कल यूपी में कई जिलों में बारिश व गरज चमक के साथ ही बारिश होने की संभावना है, जबकि मौसम विभाग ने चेतावनी भी दी है कि पूरी उत्तर प्रदेश में कुछ स्थानों पर बिजली भी गिर सकती है। मौसम विभाग ने कहा है कि आज और कल पश्चिमी उत्तर प्रदेश में अलग अलग स्थानों पर बारिश व बिजली के साथ ही हल्की गरज चमक के साथ ही जो है बारिश होने की संभावना है। वहीं आज पूरी हिस्से में गरज चमक के साथ ही बारिश होने की भी संभावना पूरी पूरी रूप से जताई गई है। वहीं समय पूर्व मानसून आने से यूपी के कई जिलों में बारिश जारी है, जिस वजह से कई जिलों के तापमान में गिरावट भी दर्ज की गई है। प्रदेश के कुछ जिलों में भारी बारिश के चलते जल भराव की स्थिति भी पैदा हो गई है। यूपी के पूर्वी और पश्चिमी हिस्सों में पिछले 24 घंटों के दौरान विभिन्न स्थानों पर गरज चमक के साथ ही बारिश हुई। वहीं मौसम विभाग के अनुसार जिला बलिया, कानपुर देहात, प्रयागराज, कन्नौज, प्रतापगढ़, अमेठी, शाहजहांपुर, अमरोहा, बाराबंकी, चंदौली, देवरिया व वाराणसी सहित अन्य स्थानों पर पिछले 24 घंटों में बारिश हुई है। वहीं वाराणसी संभाग, कानपुर, लखनऊ और झांसी में दिन के तापमान में वृद्धि भी हुई है। राज्य में अधिकतम तापमान उनचालीस डिग्री सेल्सियस फतेहगढ़ में दर्ज किया गया, जबकि सबसे कम न्यूनतम तापमान बीस पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस नजीबाबाद में दर्ज किया गया है। वहीं बात कर ले दोस्तों बिहार के मौसम की, तो दोस्तों बिहार में जो है पिछले कई दिनों से लगातार हो रही बारिश के कारण नदियां विभिन्न जिलों में खतरे के निशान को पार कर गई है या उसको पार कर बह रही है। उत्तर बिहार और सीमांचल क्षेत्र में गंडक, बूढ़ी गंडक, कमला बलान, कोसी, महानंदा, परमान नदियां खतरे के निशान से ऊपर बह रही है, जबकि पटना में गंगा नदी का जलस्तर भी पिछले 24 घंटों में खतरे के निशान से 2.67 मीटर ऊपर पहुंच गया है। वहीं पिछले 24 घंटों में पटना जिले में कम से कम 45 एमएम बारिश दर्ज की गई, जबकि बिहार के 11 जिलों में औसत 25 एमएम बारिश दर्ज की गई है। बक्सर से भागलपुर जिले के कहलगांव तक गंगा नदी का जलस्तर बढ़ गया है। पटना के अलावा मुंगेर में जलस्तर खतरे के निशान से 1.16 मीटर और भागलपुर में 1.10 मीटर बढ़ गया है। वहीं पटना के दीघा घाट में जलस्तर खतरे के निशान से महज छियासी सेंटीमीटर नीचे दर्ज किया गया। गंगा नदी के अलावा गोपालगंज, मुजफ्फरपुर और वैशाली जिलों में गंडक नदी खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। वीरपुर और सहरसा में कोसी नदी का जलस्तर खतरे के निशान से क्रमशः तैंतालीस और नौ सेंटीमीटर ऊपर दर्ज किया गया। सीमांचल क्षेत्र के पूर्णिया और कटिहार जिलों में महानंदा नदी खतरे के निशान से ऊपर है। अररिया ज़िले के जयनगर और परमन नदी में भी कमला बालन खतरे के निशान से ऊपर है। इसी बीच लगातार बारिश और नेपाल से पानी छोड़े जाने के कारण उत्तरी बिहार और सीमांचल क्षेत्र के अधिकांश हिस्सों में बाढ़ जैसे हालात पैदा हो गए हैं और ग्रामीण सड़कों पर रहने को भी मजबूर हो गए हैं। राज्य आपदा मोचन बल ने बताया है कि निचले इलाकों में रहने वाले कई ग्रामीणों ने अपना घर छोड़ दिया है और सड़क पर विभिन्न स्थानों पर शरण में लिया है। वहीं पश्चिमी चंपारण ज़िले के तेरह प्रखंडों की करीब एक पॉइंट पाँच लाख मानव आबादी इस बाढ़ से प्रभावित है। सारण ज़िले के गोपालगंज के छह और तीन प्रखंडों के रिहायशी इलाकों में भी पानी जो है घुस गया है। वहीं दोस्तों मौसम विभाग ने बताया है कि पटना, गया, नालंदा, मुजफ्फरपुर, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण और सारण जिलों सहित सत्ताईस जिलों में बारिश होने की भविष्यवाणी की गई है। इस दौरान बिजली गिरने की आशंका के साथ ही हवा की गति जो है तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे के बीच रहने की भी संभावनाएँ व्यक्त की गई है। इसी के साथ दोस्तों बात कर लें मध्य प्रदेश के मौसम की, तो दोस्तों प्रदेश भर में मानसून पल पल में अपना मिजाज बदल रहा है। बता दें कि प्रदेश में मानसून के आने के बाद से राजधानी भोपाल समेत अनेक स्थानों पर बारिश का दौर जारी है। वहीं आज फिर मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों में मध्य प्रदेश में बारिश होने की संभावनाएँ जताई है। बताते चले कि मध्य प्रदेश में मानसून के आने के बाद बारिश का सिलसिला लगातार जारी है। मौसम विभाग ने पूरे प्रदेश में हल्की बारिश की संभावनाएँ जताई है। वहीं मौसम विभाग ने बताया है कि प्रदेश में अभी लो प्रेशर एरिया नहीं बन रहा है, इसके चलते तेज बारिश की संभावना कम है। हालाँकि अरब और बंगाल की खाड़ी से नमी आ रही है, इसके चलते अगले 24 घंटों में पूरे प्रदेश में शाम के समय हल्की बारिश के आसार हैं। वहीं आपको बताते चले कि बंगाल की खाड़ी और अरब सागर में कोई भी सिस्टम सक्रिय नहीं होने से कल बारिश पर ब्रेक लगा था। वहीं आज कम दबाव का क्षेत्र बनने पर बारिश का दौर फिर से शुरू होगा, यानी आज सागर में बादलों की आवाजाही रहेगी और कुछ क्षेत्रों में बौछारें पड़ने की भी आशंका जताई गई है। वहीं आपको बताते चलें कि मौसम विभाग ने अगले चौबीस घंटों में मध्य प्रदेश के रीवा, सागर, जबलपुर, भोपाल, इंदौर, उज्जैन, चंबल और ग्वालियर सहित शहडोल और होशंगाबाद संभागों के जिलों में गरज चमक के साथ ही हल्की बारिश होने की संभावनाएं जाहिर की है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर से बताइएगा और इस वीडियो को लाइक शेयर करके इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली।